नमस्कार जोहार अदाब बड़े उदोग पतियों को लाब पहुचाने वाले हैं ये बाते पूर्यू सियम और जामों और सुप्रिमों शीबू सोरे ने शनीवार को बरवा अड़ा इस्चित एक ढामे में मीडिया से बाचित में कही वे राचि से दुमका जाने के करम में यहां दो पहार में रुके थे उन्होंने कहा कि केंदर की मोधी सरकार पिछले वर्षों में कई ऐसे बिल और कानून लेकर आई है जिसकी वज़े से जनता सरकों पर उतरने को मजबूर हो गई है दुमका में 22 दिसंबर को लगेगा रोजगार मेला चार सा से भी अधिक पदो पर होगी नियुक्ति स्रम नियोजन परिसिक्षन एवन कौसल विकास विभाग जारखन की पहल पर 22 दिसंबर को दुमका में नियुक्त कैम का आयोजन किया जाएगा अवर प्रादेशिक नियोजन आले दुमका में ये कैम्प आयोजित होगा कैम्प में आर्किटिक इंडेस्टिस भावानपूर वारनाशी के जरिये अलग-अलग कैटेगरी के 400 से भी अधिक पदो पर नियुक्ति की जाएगी हैमन्द सोरेंप ऒजए आरोपों पर बिजएपी हामलाबाद बाबूलाल मरंडी बोले नेतिकता के अधार पर इस्टिफा देशियम जार्खन के पूर मुक्मंति और भाजपा विधायक दलकीनेता बाबूलाल मरंडी ने राजी के मुखमंतरी हैमन सोरिन पर निसामा साथ वे मुमई में एक यूती की और से दर्ज सिकायत को संगीन करा दिया है बाबुलाल मरणी ने कहा कि यूती ने शीयेम पर जो आरोप लगाए हैं उसके बाद मेर्धिता के आदार पर मुक्कमंत्री हमन सोरेन को अपने पज़ से इस्तिफाद देना चाहिए और खूद लगे इस संगीन मामले की CBI से अभिलम जाच कराएं अब खाबर गोड़ा सी गोड़ा में 20 साल बाद भी स्वास्त सेवा में बधाल हारत में जहारखन के गठन के बाद कई सरकारे बनी बिकास के दावे और वादे भी सामनी आएं गोड़ा में तकरीबन हर छित्र में बिकास हुआ पर मरीजों की पीड़ा इस सोर में दब गई स्वास्त विभाग चिकिस्ता सुविदा उपलाब्त कराने में पिचल गया बिस साल बाद भी पंदर लाग के अबादी वाले जीले में इलाज की कोई माकूल ब्योस्ता नहीं हो पाई है नजीत दन यहां के अधिकतर मरीज बिहार के भागलपूर रेफर होते रहे हैं गोड़ा से चैनित बीस लाबुक जाएंगे राची राज सरकार के कारेकाल के एक साल पूरे होने पर गोड़ा जीले से चैनित बीस लाबुकों को कारेकरम में सामिल होने के लिए राची बेजा जाएगा सनिवार को उपायक्त भोर सिंग यादप की अधिशता में जीला मुख्याले में भी बैटक में इसका निरना लिया गया 29 दिसंबर को राची के साथ जीला अस्तर पर भी कारेकरम आयोजित किये जाएंगे सभी सम्मंदित विभायों को त्यारी करने का निर्देश दिया गया है जीला अस्तर पर इसकुली किर्केट लीग परतिगुता हुई शुरू जीला किर्केट एसोइसेशन के तत्तोधान में रिटेश मिमोरियल इसकुली किर्केट परतिगुता सुनिवार से सुरू गया जीला खेल पदादिकारी राहुल कुमार ने परतिगुता का ओधगाटन किया इस दोनान खिलाडियों से परिचे प्राप्त किया मोके पर जीला खेल पदादिकारी ने कहा कि जिस तरह से जीला किर्केट संग कोरोना काल में भी जीला परसासर के अस्तर से उपलब्द कराएगे एस ओपी का पालम करते हुए आयोजन कराया जा रहा है यह काफी सारानी है अब खबर देवगर से बाप बेच रहा तारी बेटा धनकुबे अपराद की कमाई से सान सोकत की कहानी साराट के किसन चोधरी किसन मुल रूप से बिहार का मुंगेर के घोगा गाउ निवासी है पांच दसक पहले किसन के पिता मुधू चोधरी सारत आये थे एक जोपड़ी बनाई और तारी बेचने लगे आज भी हुए तारी बेच रहे बचपन से गरीब की च्छाओं में पला बला उनके बेटे अजीत को इमांदारी की जिन्दगी रास नहीं आई थी देवगार और जामताला में साइबर अपराद से चुटकियों में लाखों कमा लेने वाले अपरादी उसकी रॉल मॉडल बन गए बस क्या था अपने साथ ही राजीप के साथ वो भी इसी रा पर चल पड़ा अपरादी की दुनिया में कदम रखते ही काली कमाई आने लगी साइबर अपराद के दो मामले में तीन आरोपितों को धर्दो पचा गया साइबर थाने की पुलिस साइबर अपराद के दो अलग-अलग मामले में तीन आपरोतों को दवचने क्या कामयाब हुए हैं। देवहर उपायुक्त में मार्क 2021 तक सतसंग नगर आर ओबी का निर्मान कार्य पुन करने का दिया निर्देश। साइबर अब जामताला से इट भटा माली के अपरित पुत्र को छोड़ दिया गया। जारखन में जामताला जीले के करमाटार थाना छेतर के गुरुवार को अपरित किये गए इट भटा माली के पुत्र को अपराधियों ने छोड़ दिया। पुली सुत्रों ने सनिबार को यहां बताया कि जीले के नवादी गाहों से गुरुवार रात करीब एक बजे सर्फराज अंसारी का चोड़ो वर्षे पुत्र इट भटा के निकट सो रा था। इसी दोरान नकाप पोस्ट अपराधियों ने सगीर अंसारी का अपरन कर लिया। साथ ही अपराधियों ने दो अन्य लोगों का भी अपरन क्या था। लेकिन कूछ दिर बार अपराधियों ने दोनों को छोड़ दिया और सगीर को अपने साथ ले गए। बिरिहत जलापूर्ती योजना के लिए पूरा हुआ सर्वे जामतारा के कर्मा टंड पर्खन के हारगर में पानी पहुंचाने के लिए पेजल योजना को शिग्र धरातल पर उतारने की सारी परकिराय पूरी करने के लिए सारण बिधायक रंदीर कुमार शिंग ने पी एच इडी के अभियनता परमुकव उमेश परसात के साथ सनीवार को बैटकी इससे अभिलाम बिरिहत जलापूर्ती योजना का निविदा निकालने का निर्देश दिया योजना का लाव देने को घरों का सर्वे पूरा हो गया है सरकार की योजना पास सिस्टम फिल एक तरब सरकार बिजिटल इंडिया की सुभिदा गाउगाउं तक पहुचा रही है तो ही गरामीन छित्रों में मोबाइल नेटवर्क नहीं रहने से लोगों की परिशानी बढ़ गई है सरकार बित्र पराली से खादान का बित्रन के लिए योजना तो चला रही है लेकिन नेटवर्क की कमी से ये सिस्टम फेल होने के लगा है पीटी एस दुकानदार खादान बित्रन को पॉस मशिन के साथ लाभूकों को लेकर उचाई तक पहुचते है तब जाकर किसी को खादान मिल जाता है ऐसे में गरीबों को मिलने वाले सरकारी निवाले पर आफ़त हो रही है अब खबर पाकुर से पंचाय चुनाव नहीं कराना चाती हैमन सरकार जारखन की हैमन सरकार पंचाय चुनाव नहीं कराना चाती है ताकि पंचायती राज की रासी को अधिकारियों को मिली भगा से अपना जोला भर सके उक्तवाते बाबुलाल मनंडी ने सनिवार को जामुमों के गड़ लिटी पारा में कही वे यहां दामीन डाक बंगला में भाच्पा के अनुसुचित जन जाती कारिकारता सम्मेलन को समोधित कर रहे थे पुर्मुकमंतिर ने हैमन सोरेन सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि जारखन की सरकार भर्ष्टाचार में लिप्त अधिकारियों और बेशायों के इसारे पर चल रही है एंडी आरेप टीम को नहीं मिली काम्याबी परखन के सुराईडी इस्तित अजै भगत के पत्तर खदान में हायवा चालक के 100 की तलास में सनीवार को एंडी आरेप टीम देवघर से पोची काफी मसकत के बाद भी एंडी आरेप की टीम खदान से 100 की तलास नहीं कर सकी इसके हाईवा चालक के परिजनों में मायुशी देखी गई वहीं चोथे दिन भी हाईवा चालक का साओ नहीं मिलने पर आक्रोशित लोगों ने आंदुलान की धम की दिया फिल्टर प्लान के पानी से भर रहे हैं कित खबर साहब गंज के राजमहल से है कसवे के देवली सडक मार्क पर बने बिसल पूर टोंक उनियारा पेजल परिजना के फिल्टर प्लान से निकलने वाला गंदला पानी तलाब के करीब खेतों की परिशानी बनता जा रहा है यहां पलान से पानी फिल्टर करने के बाद बचे हुए पानी की निकासी बरसाती नाले से होकर सारोधनिक तलाब में की जाती है सारुजनिक तलाब परिशर में प्रसासन की अंदेकी के कारण हो रहा है अतिक्रमन के चलते तलाब का बरता जलस्तर निकडवर्ती खेतों में भर रहा है कि सारों ने बताई कि तलाब के करीब लगबग 20 भीगा भूमी फिल्टर प्लान के पानी से जलमगन हो जाती है जिसे पिछले दो से तीन वर्ष तक कास्त कार्य नहीं हो पाता है